हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Dilip ORG में। आज हम सीखेंगे कि फ़ोटो वाला कोविड vaccine certificate कैसे डाउनलोड करेंगे। नॉर्मल तो आप लोग डाउनलोड किए होंगे और नॉर्मल कैसे डाउनलोड करना है यदि नहीं मालूम है तो हम इसमें वीडियो में आई बटन में डाल देंगे कि नॉर्मल वाले सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करेंगे। अभी सीखेंगे कि फ़ोटो वाला कोविड vaccine certificate कैसे डाउनलोड करेंगे। तो ये देखने के लिए वीडियो पे बने रहिए, वीडियो कहीं भी स्किप मत करिए ताकि कोई भी स्टेप छूट न जाए। चैनल पर पहली बार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबा लीजिए। चलिए वीडियो करें शुरू। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन में जहाँ पे प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर जैसे ओपन हो जाएगा तो सर्च बॉक्स में हमें टाइप करना है डिजी लॉकर। डिजी लॉकर टाइप करके हम सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद में ये ऐप है, ऐप को हमें अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे तभी हम डाउनलोड कर पाएंगे। हम एक स्टेप और बताएंगे, तो चले तब तक हम यहाँ पे इंस्टॉल पे टच करके इंस्टॉल कर लेते हैं। दूसरा ऑप्शन ये रहेगा कि अब ऐप के माध्यम से नहीं करना चाहते तो क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे, क्रोम ब्राउज़र में टाइप कर लेंगे डिजी लॉकर, वहाँ पे साइन इन कर लेंगे। और जैसे हम ऐप में प्रोसेस करेंगे सेम प्रोसेस हम वहाँ पे वेबसाइट पे करेंगे, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे, ऐप से भी कर सकेंगे। तो अभी हम ऐप से करेंगे, ऐप से सीखेंगे, तो इसके लिए तो कंटिन्यू रहे तब तक ये डाउनलोड हो रहा है। तो चलिए डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पे, तब तक हम पीछे आ जाते, देख लेते कि मेरे फ़ोन में ये डाउनलोड होके कहाँ पे आया। तो अभी तक तो नहीं हुआ, तो कंटिन्यू। चलिए डाउनलोड होके आ चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये डिजी लॉकर जो एप्लीकेशन है इस पे एक बार हम टच करेंगे। ऐप पे टच करने के बाद में डिजी लॉकर का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। डिजी लॉकर के सबसे नीचे में आपको होम, ब्राउज, अकाउंट्स, तो हमें अकाउंट्स पे आएंगे, इस पे एक बार टच करेंगे। अकाउंट्स पे आने के बाद में यहाँ पे दो ऑप्शन दे रहा है, एक साइन इन करने के लिए, एक क्रिएट अकाउंट करने के लिए। जब आप पहले से बनाए होंगे तो साइन इन कर लीजिए। अब बनाना है तो कैसे बनाना है थोड़ा एक बार हम देख लेते हैं कि कैसे बनाना है। तो क्रिएट अकाउंट पे टच करेंगे एक बार। टच करने के बाद में यहाँ पे कहते हैं full name as per Aadhaar, जो आपके आधार कार्ड पे जो नाम है वो पूरा नाम इस बॉक्स में टाइप करने के। Date of birth as per Aadhaar, जो आपके आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है वही वाले सेम हमें यहाँ पे टाइप करना है। इसके बाद मेल फीमेल अदर जो भी आप हो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद मोबाइल नंबर इसमें डाल देंगे। सिक्स डिजिट का पिन हमें बनाना है, वो पिन हम यहाँ पे डाल लेंगे। इसके बाद ईमेल आईडी जो है वो टाइप कर लेंगे इसके। इसमें फिर एक और रह गया आधार नंबर। आधार नंबर जो आपका आधार है वो आधार कार्ड नंबर इसमें टाइप करने के बाद हम सबमिट करेंगे। सबमिट पे करेंगे आपका बन जाएगा। जब पहले से बनाए होंगे तो हम साइन इन पे कर लेते हैं, क्योंकि पहले से बना हुआ है तो साइन इन करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन दे रहा है, मोबाइल स्लैश आधार से, और एक है यूजर नेम से। आपको यूजर नेम मालूम है, आप यूजर नेम क्रिएट किए होंगे तो यूजर नेम से भी कर सकते हैं, या आप मोबाइल नंबर या आधार नंबर से भी कर सकते हैं। तो चलिए तो हम यहाँ पे मोबाइल नंबर से करेंगे तो देखते हैं।
मोबाइल नंबर डालने के बाद में अब यहाँ पे सिक्स डिजिट का आपको पिन मांगा जा रहा है, तो चलिए हम पिन इसमें टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद में हम यहाँ पे साइन इन बटन पे साइन इन कर लेंगे। आप पिन भूल गए होंगे तो फॉरवर्ड सिक्योरिटी पिन करके आप नया पिन जनरेट कर सकते हैं, आपको मालूम है तो साइन इन करिए। तो चलिए हम साइन इन पे टच करते हैं एक बार। साइन इन पे टच करने के बाद में एक ओटीपी आएगा जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे ईमेल पे आएगा। तो चलिए ओटीपी आ चुका है, तो ओटीपी हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। ओटीपी टाइप करने के बाद में हम सबमिट पे यहाँ पे टच करेंगे एक बार। सबमिट पे टाइप करने के बाद में इसके बाद में आपका डिजी लॉकर में काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहला है सेंट्रल गवर्नमेंट, इसके बाद है सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट, इसके बाद है एजुकेशन, इसके बाद आपको बैंकिंग एंड इंश्योरेंस, इसमें के बाद आपको हेल्थ मिलेगा। तो आपको हेल्थ से रिलेटेड है तो हेल्थ वाले ऑप्शन में आपको देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा हम आपको लेफ्ट की तरह हम स्क्रॉल कर रहे हैं। स्क्रॉल करने के बाद में इसमें ministry of health and family welfare है, इस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा। तो कोविड vaccine certificate ये, इस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में यहाँ पे आपको आधार कार्ड पे जो नाम रहेगा, डेट ऑफ बर्थ, जनरल वगैरह यहाँ पे सारे शो कर जाएंगे। अब इसमें हमें पूछा जा रहा है बेनिफिशियल आईडी। बेनिफिशियल आईडी जो होते हैं जब आप कोविड वैक्सीन का जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट होगा उस पर एक बेनिफिशियल आईडी होता है, वो आईडी यहाँ पे आपको टाइप करना पड़ेगा। टाइप करेंगे, यदि वो आईडी आपको नहीं, नहीं मालूम है तो आईडी आपको डाउनलोड, वो सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद में यहाँ पे उस सर्टिफिकेट पे होगा बेनिफिशियल आईडी, और बेनिफिशियल आईडी आप यहाँ पे टाइप कर लीजिए। चलिए तो बेनिफिशियल आईडी हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। टाइप करने के बाद में बेनिफिशियल आईडी को हम एक बार दोबारा से चेक कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे स्क्रॉल करके यहाँ पे देख लेते हैं। गेट डॉक्यूमेंट पे एक बार हम टच करेंगे। तो गेट डॉक्यूमेंट पे टच करने के बाद में ये प्रोसेस हो रहा है, तो थोड़ा वेट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो जो मैं यहाँ पे अपडेट किया हूँ सारे मिल देखने को मिल जाएगा इसमें। तो कोविड vaccine certificate पे एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे देख सकते हैं कोविन पास, जो नेम, एज, सेकेंड डोज, आ, ये डेट वगैरह, बैच नंबर वगैरह आपको देख सकते हैं यहाँ पे फुल्ली जो फुल जो आपका जो सारे के सारे जो वैक्सीन होते हैं सेकेंड डोज भी लग चुका है, तो सारे यहाँ पे डिजी लॉकर ये साइन प्रूफ है यहाँ पर। तो इसी तरह से आप फोटो वाले कोविड सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर पाएंगे। आप देख सकते हैं इसमें फ़ोटो लगा हुआ है, सारे आपको देखने को मिलेगा। अब इसे स्क्रीनशॉट या डाउनलोड करके रख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.